नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार ExamOri पर। साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ALLAHABAD HIGH COURT की जो अपकमिंग वैकेंसीज़ हैं, लाइक आपकी रिव्यू ऑफिसर के लिए, assistant review officer, computer assistant और एपीएस के लिए। तो इसमें इन पदों पर कितनी वैकेंसीज़ आपकी आएंगी और ये वैकेंसीज़ आपको कब देखने को मिलेंगी, सारा कुछ हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो जो भी हमारे इच्छुक साथी हैं इन पदों के लिए, तो वो इस वीडियो के बिल्कुल अंत तक बने रहिएगा। निश्चित तौर पे ये वीडियो आपके लिए लाभदायक साबित होगी। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम कुछ टर्मिनोलॉजीज़ को समझते हैं कि जैसे इसमें एक टर्मिनोलॉजीज़ है, टर्मिनोलॉजी है सैंक्शनड स्ट्रेंथ। तो ये सैंक्शनड स्ट्रेंथ क्या होता है दोस्तों? ये किसी भी डिपार्टमेंट में, अगर हम यहाँ पे ALLAHABAD HIGH COURT की बात कर रहे हैं तो वहाँ पे उस पर्टिकुलर किसी एक पर्टिकुलर पद के लिए वहाँ पे जो आ, आ, मतलब कर्मचारियों की स्ट्रेंथ है वो कितनी है, टोटल स्ट्रेंथ वहाँ पे कितनी है, मतलब मैक्सिमम कितने पदों पे वैकेंसीज़ को फिलअप किया जा सकता है, तो वही होता है हमारा सैंक्शन स्ट्रेंथ। जैसे अगर हम यहाँ पे रिव्यू ऑफिसर की बात करें तो रिव्यू ऑफिसर के लिए ALLAHABAD HIGH COURT में टोटल 1416 पद सैंक्शन हैं। अगर हम असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर की बात करें तो टोटल चार सौ अड़सठ पद सैंक्शन हैं। कंप्यूटर असिस्टेंट की बात करें तो टोटल साठ पद है और एपीएस की बात करें तो टोटल एक सौ सत्तावन पद है। आप सभी को ज्ञात होगा कि 2021 में इन चारों पदों पे वैकेंसीज आई थी और इनमें से तीन पद अगर हम बात करें RO ARO और कंप्यूटर असिस्टेंट, इन तीनों की ज्वाइनिंग हो चुकी है। तो ज्वाइनिंग होने के बाद ये जो आपको वैकेंसी देखने को मिल रही है, तो मतलब इतने पद ज्वाइनिंग होने के बाद अभी खाली हैं। सिर्फ और सिर्फ आपकी एपीएस की ज्वाइनिंग नहीं हुई है क्योंकि अभी इसका फाइनल रिजल्ट नहीं आया है। तो एपीएस की जब ज्वाइनिंग हो जाएगी तो उसमें भी वैकेंसीज का आपको पता लग जाएगा। वो चीज़ मैं आपको अभी वीडियो के आगे बताऊंगा कि उसमें कितने पद एपीएस में कितने पद अभी वैकेंट हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे सैंक्शन स्ट्रेंथ और वैकेंसी आपको पता चल गई होगी। जैसे अगर हम रिव्यू ऑफिसर की बात करें तो इसमें अभी टोटल 315 वैकेंसी बची है। ये जो डाटा है ना, ये डाटा कब का है, सबसे पहले मैं आपको ये चीज़ बता दूं। ये जो डाटा है, ये सैंक्शन स्ट्रेंथ वाला जो डाटा है ना, ये आपका अप्रैल 2022 का है, ठीक है। जो सैंक्शन स्ट्रेंथ वाला डाटा है ये अप्रैल 2022 का है और ये जो वैकेंसी का डाटा है ना, ये डाटा है नवंबर 2022 का, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, ये वैकेंसी का जो डाटा है वो नवंबर 2022 का, क्योंकि ये इन वैकेंसीज़ को फिलअप होने के बाद कितनी सीट बची है, कितने वैकेंट पोस्ट हैं, वो चीज़ है। तो ये नवंबर 2022 का डाटा है, ठीक है। चलिए, तो अभी हम वैकेंट पोस्ट की बात करें तो रिव्यू ऑफिसर के लिए आपको 315 पद हैं, मतलब खाली हैं। एआरओ की बात करें तो तिरानवे पद खाली हैं। कंप्यूटर असिस्टेंट की बात करें तो 17 पद खाली हैं। एपीएस की बात करें तो देखिए, एपीएस में अभी टोटल वर्किंग जो स्ट्रेंथ है आपकी, वर्किंग स्ट्रेंथ एपीएस में 68 है और sixty eight sorry sorry working जो स्ट्रेंथ है वो APS की 84 है और 68 पद इसमें अभी भरे जाएंगे। तो ये टोटल हो जाएगा, इसको अगर हम ऐड करें तो 152, मतलब 152 टोटल वर्किंग स्ट्रेंथ हो जाएगी आने वाले कुछ समय में, ठीक है, आने वाले एक दो महीने में। तो अगर हम एक सौ सत्तावन में से एक सौ बावन को माइनस कर देते हैं तो टोटल हमारा पाँच पद APS के लिए रिक्त बचते हैं, सिर्फ और सिर्फ पाँच पद। लेकिन आप परेशान मत होइए, जब वैकेंसीज आएगी तो ये पांच पद आपको देखने को नहीं मिलेगा, ये बढ़ के आपको देखने को मिलेगा। उसका रीज़न क्या है मैं आपको अभी बताता हूँ, तो ध्यान से सुनिएगा कि इसका रीज़न क्या है कि आपको ये वैकेंसी बढ़ के देखने को मिलेगी। वो सिर्फ APS में नहीं, आपकी सारे पदों की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, चाहे वो आपकी APS की हो, चाहे रिव्यू ऑफिसर की हो, ARO की हो, कंप्यूटर असिस्टेंट में, कंप्यूटर असिस्टेंट को, सब में आपको कहीं ना कहीं वैकेंसी बढ़ बढ़ के आपको देखने को मिलेगी। इसका रीज़न क्या है? देखिए, रीज़न ये है कि जो ये आपको सैंक्शन स्ट्रेंथ देखने को मिल रहा है ना, ये पर्टिकुलर सैंक्शन स्ट्रेंथ, इसमें वेरिएशन आपको देखने को मिलता है समय समय पर। जैसे अगर ये अप्रैल 2022 का डाटा है तो आगे एक साल बाद इस सैंक्शन स्ट्रेंथ में आपको वेरिएशन देखने को मिलेगा। रीज़न उसका ये है कि किसी भी पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में जब वर्कलोड बढ़ता है तो उसमें स्ट्रेंथ को बढ़ाई जाती है, पदों की संख्या को बढ़ाई जाती है। तो ये सैंक्शन स्ट्रेंथ में आपको वेरिएशन देखने को मिलेगा, मतलब ये इंक्रीज़ होगा। तो जब इंक्रीज़ होगा तो नंबर ऑफ वैकेंसीज भी इंक्रीज़ होंगी, ठीक है। तो अभी मैं बताऊंगा कि कितनी वैकेंसीज आपको आएंगी, मतलब दो हज़ार जब ये आ, आ, आपका सितंबर में सितंबर में नेक्स्ट वैकेंसी आने की पूरी पूरी संभावना है कि सितंबर 2023 में आपकी जो इन चारों पदों के लिए वैकेंसी सितंबर 2023 में आएगी तो उसमें कितना पद आपको देखने को मिलेगा मैं अभी इस वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। तो सैंक्शन, आप एक चीज़ और इसमें ध्यान देने वाली बात है कि जब प्रमोशन भी इसमें होता है तो प्रमोशन की वजह से भी वैकेंसी में फेरबदल होते हैं। जैसे कंप्यूटर असिस्टेंट का प्रमोशन ARO पे होता है, ARO का प्रमोशन रिव्यू ऑफिसर पे होता है, रिव्यू ऑफिसर का प्रमोशन सेक्शन ऑफिसर पे होता है, ठीक है। तो भी इसमें वैकेंसीज में फेरबदल देखने को मिलेगी। तो अब हम बात करते हैं अपने मेन मुद्दे पे, और हमारा जो मुद्दा ये था कि इसमें टोटल कितनी वैकेंसीज देखने को मिलेंगी हर एक पोस्ट वाइज, ठीक है। तो जैसे अगर हम रिव्यू ऑफिसर की बात करें तो इसमें आपको 250 प्लस पद आपको देखने को मिलेगा। रिव्यू ऑफिसर के लिए 250 प्लस पद आपको देखने को मिलेगा। ARO के लिए हम बात करें तो 70 प्लस पद आपको देखने को मिलेगा। और कंप्यूटर असिस्टेंट की बात करें तो इसमें 17 से ऊपर ही, 17 या 17 के ऊपर ही आपको पद देखने को मिलेगा, क्योंकि इसमें बदलाव होगा। अगर इसमें बदलाव होगा तो कहीं ना कहीं ये पोस्ट 17 से ऊपर भी जा सकती है। और अगर हम APS की बात करें तो APS में कम से कम आपको 35 प्लस पोस्ट आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि कहीं ना कहीं इस जो सैंक्शन स्ट्रेंथ है इसमें आपको वेरिएशन देखने को मिलेगा। तो ये जो APS की आपकी वैकेंसी है इसमें भी इसकी जो वैकेंट पोस्ट है इसमें भी आपको वेरिएशन देखने को मिलेगा। तो टोटल लगभग आपको 30 या 35 प्लस आपको वैकेंसीज APS के लिए देखने को मिलेगा। और प्रोबेबली इसका ये है कि आ, मैंने अभी जैसा कि आपको बताया कि सितंबर में आपका सितंबर दो हज़ार तेईस में ये दोबारा आपको वैकेंसीज तो देखने को मिलेगी, ठीक है। चूँकि इस बार बहुत सारे रीज़न की वजह से वैकेंसीज़ को मतलब कंप्लीट होते होते बहुत सारा टाइम भी लग गया। अभी तक एपीएस की जो पद हैं वो अभी तक नहीं भरे जा भरे पाए हैं, तो इसका भी एपीएस का फाइनल रिजल्ट आने वाला है, तो आप लोग बिल्कुल परेशान ना होइए। तो I hope कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि हर एक पर्टिकुलर पोस्ट के लिए कितनी आपकी वैकेंसीज आने वाली हैं और ये वैकेंसीज आपको कब देखने को मिलेंगी। तो वीडियो अगर पस-, पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और चूँकि ExamOri चैनल पे आपको जेन्युइन इन्फॉर्मेशन मिलती रहे, इसलिए आपको ये चैनल सब्सक्राइब करना बहुत ही ज़रूरी है। हम्म, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, सत श्री अकाल।